अगर आप इसे बेसन में बनाते हैं तो शायद आप इसे pakoda या फिर bhajiya कहते होंगे, लेकिन हमारे मिथिला में अगर इसे पिठार में बनाया जाए तो तरुआ कहते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, फूल गोभी के फूल को अलग कर लेना है और फिर इसे हमें ना पानी में बॉईल करना है नमक डाल करके। जब ये 80% तक पक जाए तो हम पानी से इसे छान करके बाहर निकाल लेंगे। अब एक बर्तन में हमें लेना है एक कटोरी बेसन, आधा कटोरी चावल का आटा, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और फिर इसमें जाएगा भोज मसाला का हींग। अब इसके बाद हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तीन से चार चम्मच दही डालना है, फ्रेश हो या नॉर्मल कोई भी चलेगा। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा चाट मसाला और हमें कच्चा सरसों का तेल एक चम्मच डालना है। अब सबको मिक्स करके पानी डाल करके हमें बैटर इस तरह से बना लेना है। अब जो गोभी का फूल है उसे हम इस बेसन में डिप करते जाएंगे और एक एक करके हम तेल में रखते जाएंगे। तो दोनों साइड अच्छी तरह से जब लाल क्रिस्पी हो जाए ना, गोल्डन कलर हो जाए, फिर हम तेल में से इसे बाहर निकाल लेंगे।
वैसे आप लोगों में से बिहार से कौन है और बिहार में भी स्पेशली मिथिलांचल कौन है?
और ये देखिए हमारा ये जो bhajiya pakoda या फिर तरुआ आप जो भी कह लो, ये बन करके तैयार है। ये देखिए कितना क्रिस्पी है ये। तो आप भी बनाओ और आप इसे क्या बोलते हो कमेंट करना।